नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है।
दोस्तों, आज आपका काफी समय से कोई रुका हुआ कार्य बनने वाला है। किसी नजदीकी मित्र अथवा संबंधी की सलाह भी आपके लिए उपयोगी साबित होगी। आपका संतुलित व्यवहार आपको किसी भी परिस्थिति में सामंजस्य बनाकर रखने में मदद करेगा। आज दिन भर फायदेमंद स्थिति रहेगी। मेहनत से आपको कामों में सफलता देगा। घर से संबंधित गतिविधियां भी आपका ध्यान केंद्रित रहेगा। प्रॉपर्टी अथवा वाहन की खरीद फरोख्त संबंधित कोई गतिविधियां भी हो सकती है। भावनाओं में बहने की बजाय विवेक और चतुराई से परिस्थितियों को अपने पक्ष में करना बहुत ही लाभदायक रहेगा। भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास रखें, कर्म से ही भाग्य को भी बल मिलता है। बच्चे की किलकारी संबंधित शुभ सूचना मिलने से घर में उत्सव भरा माहौल रहेगा। दोस्तों, कोई भी विपरीत परिस्थितियां आने पर तनाव लेने की बजाय सकारात्मक रहें, इससे आपका मनोबल और आत्मविश्वास बढ़ेगा। दोस्तों, इन दिनों के समय अवधि में आपके लिए बहुत ही फायदेमंद स्थिति रहने वाला है। पूरी ताकत अपने कामों पर लगा दें। आज आपको अपने प्रयासों के सकारात्मक परिणाम हासिल होंगे। आर्थिक योजनाओं को भलीभूति करने का उचित समय है। रुपए पैसे के लेन देन संबंधित भी गतिविधियां होगी। दिन की शुरुआत किसी सुखद समाचार से होगी और आपका विवेक और आदर्शवादी स्वभाव आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां बनाएगा। जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंधों में भी सुधार आएगा। घर के किसी पारिवारिक सदस्य की उपलब्धि को लेकर उत्सव का माहौल रहेगा। आज कोई ऐसी सुखद घटना होगी जिससे कि आप खुद आश्चर्यचकित रह जाएंगे। आपको किसी ईश्वरीय शक्ति का अभ्यास होगा।
दोस्तों, दिन की शुरुआत में ही अपने कामों की रूपरेखा बना लें। दोपहर बाद परिस्थितियां और ज्यादा अनुकूल रहेगी। पारिवारिक और सामाजिक गतिविधियों में आपका उचित समय व्यतीत होगा। मन में भी प्रसन्नता और ऊर्जा बनी रहेगी। पारिवारिक गिले शिकवे दूर करने का बेहतर समय है। आपसी संबंधों में भी मधुरता बढ़ेगी। आपके उत्तम व्यक्तित्व और सरल स्वभाव की वजह से समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। सामाजिक गतिविधियों में आपका सहयोग भी रहेगा।
दोस्तों, दिन मन मुताबिक बीतेगा। दूसरों से मदद लेने की बजाय अपनी कार्यप्रणाली और कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। पुराने दोस्तों से मुलाकात आपको तरोताजा करेगी। अपने किसी रुचिपूर्ण कार्य में समय व्यतीत करने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। दोस्तों, आपके ऊपर भगवान की कृपा बनी हुई है। अब अनेक प्रकार के उन्नति और चमत्कारी देखने को मिलेंगे, इसलिए प्रयास है भगवान की कृपा से सारे काम सफल हो जाएंगे। दोस्तों, संपत्ति संबंधी कोई विवाद चल रहा है तो बड़े लोगों की मदद से हल करने का प्रयास करें, इससे बात बन सकती है। दिन समान ही रहेगा। संतान से संबंधित कोई समस्या हल होने से राहत भी मिलेगी। दोस्तों, आज अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे, जिससे मन में संतोष रहेगा। परिवार सुख सुविधा को शॉपिंग करने से भी खर्चे की अधिकता रहेगी, लेकिन पारिवारिक लोगों की खुशी की वजह से खर्चों का दुख नहीं होगा। दोस्तों, आपका धैर्य और संयम रखना आपस की व्यवस्था को उचित बनाए रखने में मदद करेगा। बच्चों से संबंधित कोई समस्या भी दूर हो सकती है। कुछ समय धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत करने से मानसिक सुकून मिलेगा। दोस्तों, नेगेटिव की बात करें तो अपने स्वभाव में लचीलापन लाना जरूरी है। विपरीत परिस्थितियों में भावनाओं के आवेश में न आए। दूसरों के साथ शक और वहम जैसी स्थिति न आने दें। संतान की किसी समस्या से उसका सहयोग करना जरूरी है। किसी भी तरह की दिक्कतें आने पर अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, क्योंकि आपका खुद का निर्णय गलत भी हो सकता है। इस समय किसी संबंधी के साथ कुछ मतभेद होने की आशंका है। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें। दोस्तों, क्रोध आदमी को शैतान बना देता है, इसलिए क्रोध पर काबू रखें। दोस्तों, आप कोई भी कार्य करेंगे अवश्य आपको सफलता मिलेंगे। और दोस्तों, क्रोध आदमी को कभी आगे नहीं बढ़ने देता है, इसलिए इसको ध्यान रख के चले। दोस्तों, आप अवश्य सफलता की प्राप्ति करेंगे। दोस्तों, किसी भी योजना को जल्दबाजी और लापरवाही से क्रियान्वित न करें। किसी निकट संबंधी द्वारा कोई अप्रिय समाचार मिलने से मन कुछ उदास रह सकता है। इस समय अपनी भावना पर काबू रखना जरूरी है। इस समय रुपए पैसे संबंधी कोई भी लेन देन ना करें, वरना मुसीबत में फंस सकते हैं। घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान व आदर बना रखना आपका कर्तव्य है। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए और अधिक मेहनत करें, अवश्य आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, नई जिम्मेदारियां आपके ऊपर आने से कार्यभार बढ़ सकता है। कभी निवेश करने से पहले उसकी उचित जानकारी हासिल करना जरूरी है। ध्यान रखें कि किसी के साथ वाद विवाद होने से आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। दोस्तों, कभी-कभी आलस और सुस्ती की वजह से आप काम को टालने का प्रयास करेंगे। इससे आपकी दिनचर्या अस्त व्यस्त भी हो सकती है। कोई भी निर्णय लेने में दिक्कत आए तो अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग व्यर्थ की गतिविधियों में समय बर्बाद न करें।
दोस्तों, आज किसी खास वस्तु को खोने अथवा या चोरी होने की आशंका लग रही है, इसलिए लापरवाही बिल्कुल ना करें। किसी के साथ भी बातचीत करते समय उचित शब्दों का प्रयोग करें, अन्यथा वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है।
दोस्तों, व्यवसाय में प्रभावशाली व्यवसायिक लोगों से संपर्क बनेंगे। इस समय व्यापार से संबंधित गतिविधियों का भी अधिक प्रचार प्रसार करना जरूरी है। इससे प्रभावशाली संपर्क भी बनेंगे। ऑफिस में किसी भी सहयोग के साथ वाद विवाद में न पड़ें, इससे आपकी छवि भी खराब हो सकती है। बिजनेस में चल रही रुकावटें में कमी आएगी। इस समय कहीं भी पैसा निवेश न करें। कर्मचारियों और साझेदारी संबंधी गतिविधियों और क्रियाकलापों पर पूरी नजर रखें। ऑफिस की कार्यप्रणाली घर से ही चलने की वजह से कार्य में दिक्कतें आएगी। दोस्तों, इस समय व्यवसाय में बहुत अधिक ध्यान देने की जरूरत है। किसी भी फोन कॉल को नजरअंदाज न करें। फोन द्वारा आपको उचित ऑर्डर मिल सकते हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत युवाओं को कोई शुभ सूचना मिलने की संभावना है। दोस्तों, आप व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेंगे, क्योंकि भगवान की कृपा आप पे बनी हुई है और भगवान की कृपा से व्यवसाय में आप कई उन्नति, कई तरक्कियां भी हासिल करेंगे। दोस्तों, अपने कार्य क्षेत्र में वांछित लोगों का हस्तक्षेप न होने दें। इस समय अपने योग्यता पर ही विश्वास रखें। आपके निर्णय सही साबित होंगे। अपने ऑर्डर संबंधी कार्य में पक्के बिल का प्रयोग करें। ऑफिस में अधिकारियों से बातचीत करते वक्त सावधान रहने की जरूरत है। मीडिया मार्केटिंग से संबंधित व्यवसाय में उचित उपलब्धियां हासिल होगी। किसी कर्मचारी की गतिविधि आपको तनाव दे सकती है। युवाओं के करियर में स्थिरता आएगी और अधिकारियों से मन मदद भी मिलेगी। दोस्तों, इस समय वर्तमान व्यवसाय पर बहुत मेहनत की जरूरत है। ऑनलाइन कामों में संपर्क सूत्रों की मदद से ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में भरपूर मेहनत की वजह से सकारात्मक नतीजे मिलेंगे और प्रमोशन भी संभव है। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, किसी भी परेशानी में जीवन साथी या परिवारजनों की सलाह अवश्य लें, निश्चित ही आपको उचित मार्गदर्शन मिलेगा। लव अफेयर्स के मामलों में समय नष्ट न करें। दोस्तों, पति पत्नी में आपसी सामंजस्य उचित बना रहेगा। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं को सम्मान करें, गलतफहमी न उपजने दें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो ज्यादा गरिष्ठ और ठंडी चीजों के सेवन से परहेज करें, क्योंकि इससे स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है और आयुर्वेदिक चीजों का अपनाएं। दोस्तों, नजला जुकाम जैसी एलर्जी से परेशान रहेंगे, लापरवाही ना करें, मौसम से अपना उचित बचाव रखें। आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। तनाव, अवसाद तथा मौसमी परेशानी से थोड़ा सावधान रहें। अनियमित खान-पान और दिनचर्या की वजह से गैस और एसिडिटी जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, अपने स्वास्थ्य के प्रति सजगता रखना जरूरी है। अनियमित योगा और व्यायाम करना आपके स्वास्थ्य को उत्तम रखेगा। दोस्तों, योगा और व्यायाम करें, आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे।
दोस्तों आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों आज रात्रि के समय ईशान कोने में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाएं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि इसमें रुई की बत्ती की जगह लाल सूती धागे की बत्ती का प्रयोग करें और साथ ही कुछ केसर के धागे डाल दें। माना जाता है कि इसमें माँ लक्ष्मी की कृपा होती है और आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी और माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी काम भी बनेंगे। दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक आठ है।
दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।